हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का adda247 के शानदार आईएएस प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के इस लेक्चर में हम लोग कंप्यूटर के बारे में बात करेंगे और कंप्यूटर में वो सभी टॉपिक्स, देखिए आने वाले समय में आपको मैं पूरा का पूरा एक बार को कंप्यूटर का रिवीजन और एमसीक्यू सब कुछ करवा दूंगा। ये मैं करवा भी रहा हूं, है ना। करें, शुरू करें। आवाज आ रही है मेरी? Are you getting my voice properly? सब कुछ ठीक है? वॉइस बराबर आ रही? हाँ, नो डाउट नींद में आ रही होगी, थोड़ा सा सुबह उठते ही आवाज़ थोड़ी सी अलग होती है, लेकिन ना। चलो, good morning Sakshi, soul family, Deep Shikha. I am really sorry, मैं छः बजे की क्लास को, छः बजे की क्लास थी, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग कंप्यूटर बहुत अच्छे से करेंगे। तो ये हमारा रिजल्ट ओरिएंटेड बैच है और परिणाम बैच वो हिंदी वाला है। आप लोग इन बैचेस में एनरोल कर सकते हैं। कूपन कोड आपको पता ही है, वाई फाइव एट थ्री का प्रयोग करके आप लोग एक प्रॉपर तैयारी कर सकते हैं, वाई फाइव एट थ्री, है ना। चलें शुरू करें। चलो, आपने क्या कभी ये प्रश्न देखा है अपनी लाइफ में ऐसा? कई बार कंप्यूटर में ना अजीबोगरीब प्रश्न भी आते हैं और वो आते हैं, नो डाउट आते हैं। कोई बताएगा ये क्या है? D W O R A K is used with reference to, ये किसके लिए यूज होता है बताइए। सभी लोग एक बार लाइक और शेयर कर देना यार, सभी लोग लाइक और शेयर कर देना एक बार, है ना। क्या हो जाएगा आंसर बताइए, लाइक और शेयर कर दीजिए सब लोग। Good morning Abhishek, Kanchan, soul family, angel, Deepshikha. किसी ने सुना है ऐसा क्वेश्चन? क्या है ये? सी माउस। अच्छा अच्छा, माउस के खोजकर्ता कौन है? डगलस एलेंगबर्ट, माउस के खोजकर्ता। कीबोर्ड के खोजकर्ता कौन है? क्रिस्टोफर लोथम।
Sholes, Christopher Latham Sholes keyboard के खोज करता है। मॉनिटर पता है आपको, डिस्प्ले यूनिट है, ये आउटपुट यूनिट है। प्रिंटर आपको पता है कि it is an output unit. चलो basically D W O R K, जैसे आप लोग देखते हैं ना Q W E R T Y, ये जैसे कीबोर्ड होता है ना, वैसे ही एक कीबोर्ड आया करता था D W O R A K, D W O R A K, है ना। और ये कीबोर्ड का एक टाइप है। D will be the correct answer. I think कभी आपने ये क्वेश्चन नहीं देखा होगा, लेकिन एक एग्जाम में, गवर्नमेंट एग्जाम में ये प्रश्न आया था। तो इसीलिए कंप्यूटर पे बहुत सारी चीजें हो सकती हैं एग्जाम के लिए, आपको सभी चीजों के लिए तैयार रहना होगा। तो यहां पर देखते हैं एक बार, Q W E R T Y, ये तो ये रहा Q W E R T Y. वैसे ही जो पहले कीबोर्ड चला करते थे वो D W O R A K इस नाम से ये, और इनको ऐसा बनाने का उद्देश्य क्या है, इसको Q W E R T Y क्यों कहा जाता है? गुड मॉर्निंग एवरीवन। इसको ऐसा क्यों कहा जाता है पता है आपको? हमारे जो वर्ड्स हैं, हमारी जो डिक्शनरी में वर्ड्स हैं, है ना, इसको Q W E R T Y जो कीबोर्ड है, राइट, उसको जानबूझ के इस प्रकार से बनाया गया है कि जितने भी शब्द है ना उस पर रिसर्च किया गया, तो उससे ये देखा गया कि दूरी जो होती है ना, ये हम जैसे मैं भी बिना देखे, आप देखते हो ना मैं कितना जल्दी से लिख के भेज देता हूं, मैं आपको देखते हुए बिना देखे कीबोर्ड पे लिख सकता हूं। ऐसे बहुत से लोग हैं, वैसे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सीख लोगे तो आपको भी आ जाएगा, मतलब आप में से कई को तो जानते भी होंगे। तो ये जो हाथ चल रहा है, हमारे जितने भी वर्ड्स है उस पर ऑप्टिमाइजेशन किया गया और पता किया गया कि वो कौन सा कॉम्बिनेशन होना चाहिए कि हमारी जो ये डिस्टेंस है जाने की वो कम से कम हो सभी के सभी वर्ड्स पे, और इसके आधार पर ये Q W E R T Y ये रिसर्च करके निकाला गया। वैसे ही D W O R K, it is a type of, it is a type of keyboard, ये एक प्रकार का कीबोर्ड। चलो, which of the following refers to memory in your computer, बताइए। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, सब लोग जल्दी से बता दो। और आज ना बहुत अच्छी थ्योरी भी पढ़ेंगे हम लोग। आप लोग बोल रहे थे ना कि शॉर्टकट कीज वगैरह पढ़ना है, तो वो सब पढ़ा देंगे, शॉर्टकट कीज वगैरह सब पढ़ा देंगे एक बार। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कोई डाउट नहीं है हमको, इसमें कुछ भी डाउट नहीं है, है ना।
तो RAM, which of the following refers to memory in your computer, तो वो है रैम, है ना, सिंपल। अगला प्रश्न आ रहा है, type of program that is installed on your personal computer to collect information about user is called. User के बारे में जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ले वो क्या कहलाएगा बताइए? Spyware. Simple simple question है, स्पाई क्या करेगा? स्पाइंग करेगा। हाँ, in a computer ISP, internet service provider, जो हमें इंटरनेट की फैसिलिटी देता है, आईपी एड्रेस वगैरह सब, है ना, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। सिंपल। अभी जल्दी से कर लेते हैं कि हमको कुछ अच्छे से ये बताइए क्या होगा इसका आंसर बताओ। सिंपल क्वेश्चन है ये, कई बार ऐसा प्रश्न है ना, कई बार एग्जाम में पूछा गया, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया। हाँ, सी हो जाएगा, क्योंकि वेबसाइट जो होती है वो कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस होता है और पहला पेज जो है वो होम पेज कहलाता है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। बताइए बैंडविड्थ, अगला प्रश्न आ गया। सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे गाइस, सभी लोग शेयर और लाइक कर देंगे। बताइए क्या होगा? The amount of data that can be transmitted through communication channel. Simple है, सिंपल है, लेकिन एग्जाम के लिए याद रखना। क्या हो जाएगा इस प्रश्न में answer? A, very good, A हो जाएगा। The amount of data that can be transmitted through communication channel. Bandwidth जो है, जितना अमाउंट ऑफ डेटा एक कम्युनिकेशन चैनल से भेजा जा सकता है, या स्पीड ऑफ कम्युनिकेशन डिवाइस, नहीं कम्युनिकेशन डिवाइस नहीं होगी। कम्युनिकेशन डिवाइस की स्पीड से क्या मतलब है? बैंडविड्थ जो है वो तो हम लोग नेटवर्क में केबल लाइन पर जो डेटा ट्रांसफर होता है उससे रिलेटेड है, है ना। तो बैंडविड्थ इज ए करेक्ट हो गया। इनमें से कौन सा एक पेरिफेरल इक्विपमेंट है बताइए, बताइए पेरिफेरल इक्विपमेंट कौन सा इनमें से? Which one is the peripheral equipment? Anil Kumar बिल्कुल ठीक है, आरती कोई बात नहीं, समझ गया आप क्वेश्चन को। अगला प्रश्न आ गया है, जल्दी बताओ सब लोग पार्टिसिपेट करके, फिर मैं थ्योरी स्टार्ट करूंगा। एक बार कुछ ये एक एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, उनको मैं आपको करवा रहा हूं। सी, अरे बेटा इस प्रश्न का आंसर नहीं आता आपको। बी, आपको पेरिफेरल डिवाइसेस नहीं पता और इतनी बार पढ़ा है, क्यों भाई? पेरिफेरल डिवाइसेस या इक्विपमेंट वो होते हैं जो कंप्यूटर में एक्सटर्नली, एक्सटर्नली कनेक्ट किए जाते हैं, एक्सटर्नली कनेक्ट किए जाते हैं, बाहर से अलग से एक्सटर्नली कनेक्ट किए जाते हैं। तो यार ये तो सिंपल क्वेश्चन था, एक्सटर्नली कनेक्ट होता है, कौन सा होता है बताओ? तो प्रिंटर हो जाएगा ना, प्रिंटर, प्लॉटर, यूएसबी का माउस, कीबोर्ड, पेन ड्राइव, ये सब क्या है? ये सब एक्सटर्नली कनेक्ट होती है, ये सब पेरिफेरल डिवाइसेस हैं। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये तो। ये होगा ना, पेरिफेरल डिवाइसेस क्या होती हैं? वो डिवाइसेस जो बाहर से अलग से कनेक्ट होती है। हाँ तो पता है तो आंसर क्यों नहीं दे रहे हो? पता है तो आंसर क्यों नहीं दे रहे बेटा? आंसर आंसर दो चलो सब लोग। और गलत दे रहे थे पहले, इसीलिए तो बोला। एक आंसर गलत आया था फिर वो डिलीट हो गया, पता होगा नहीं, तो सिंपल है। हाँ चलो, which one of the following represent fastest data transmission speed? बताओ बताओ, फास्टेस्ट डेटा ट्रांसमिशन स्पीड किसकी है? सर को चरण स्पर्श। नमस्कार भाई, सब लोग शेयर कर देंगे एक बार, लाइक और शेयर कर देंगे, लाइक और शेयर कर देंगे सभी लोग, लाइक और शेयर कर दीजिए एक बार। गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, गलती से हो गया तो शेयर कर दो, लाइक कर दो। फास्टेस्ट स्पीड ऑब्वियसली क्या हो जाएगी? जीबीपीएस हो जाएगी, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है बस। और है बताओ, ये बताओ, सिंपल क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। जीबीपीएस, हाँ, गीगाबाइट बड़ा होता है ना मेगाबाइट से, तो इसका आंसर बता दो। इक्वल्स टू से स्टार्ट होता है फंक्शन इन एमएस एक्सेल। कोई भी फंक्शन है, देख लो यहां पर एक एग्जांपल दिया गया आपको, बेसिक फॉर्मूलाज इन एक्सेल। जैसे यहां पर सम जोड़ा जा सकता है, एवरेज इक्वल्स टू आएगा हमेशा, हमेशा इक्वल्स टू आएगा, है ना। और यहाँ पर इंसर्ट फंक्शन सम वगैरह सब कुछ दिया गया, इक्वल्स टू मिनिमम, है ना, मैक्सिमम चीज वैल्यू पता करनी है ना, तो इस तरह से इक्वल्स टू आता है हमेशा। चलिए है ना। और हम लोग ये जो है ना शेल जो होती है बी थ्री, थ्री और बी, ये देखो बी और ये थ्री, ये रहा B three, B four, B five. तो ये जो है वो एक्सेल का एग्जाम्पल है। स्लाइड, अरे ये तो क्वेश्चन ही गलत लिख दिया। स्लाइड शो, स्लाइड शो आएगा और ये सबको पता है एफ फाइव का प्रयोग होता है। तो कुछ शॉर्टकट कीज आई है, आप में से ज्यादातर एस्पिरेंट ने बोला था सर शॉर्टकट कीज करवा देना। नहीं नहीं, वो तो क्या है, मैं एक गवर्नमेंट एग्जाम के क्वेश्चंस थे तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होंगे मेरे, मेरे क्वेश्चंस तो बहुत एडवांस में तैयार है, लेकिन कुछ एस्पिरेंट्स ने बोला था सर थोड़ा सा शॉर्टकट कीज वगैरह करवा देना, तो इसीलिए शॉर्टकट कीज पर थोड़ा सा काम कर लेते हैं। ध्यान से सुनिएगा, यदि start presentation from current slide, एक तो था केवल F5 और एक ये कि भाई मैं अभी पावर पॉइंट की 50वीं स्लाइड पर हूं और मुझे 50वीं स्लाइड से स्टार्ट करना, तो शिफ्ट प्लस F5 दबाऊंगा, शिफ्ट प्लस F5, या फिर मैं दिखा दूं आपको, अरे यार ये तो गायब हो जाता है एक तो यहां। आपको पता है कि जब मैं, आपको पता है जब मैं यहां पर F5 दबाऊंगा, चाहे मैं आठवीं स्लाइड पे, मैं आठवीं स्लाइड पे आ गया, यहां से नहीं शुरू होगा, F5 दबाऊंगा तो पहले वाली स्लाइड से ही शुरू होगा। लेकिन हमने जो अब तक पढ़ लिया है, जैसे हम लोग यहां पर थे, इस स्लाइड पे थे, तो सीधा शिफ्ट प्लस F5 जो है ना, या तो मैं इस पर क्लिक करूं, ये वाला जो आइकन है, या फिर शिफ्ट प्लस F5, तो सीधा यहीं से शुरू होगा। वरना F5 दबाने पे क्या होता है, शुरुआत से शुरू होता है। यहां पर यह आपको कहना चाह रहा है, शायद आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। स्टार्ट प्रेजेंटेशन फ्रॉम बिगनिंग, शुरुआत से प्रेजेंटेशन स्टार्ट करने के लिए F5, जहां पर है वहां से स्टार्ट करने के लिए शिफ्ट प्लस F5, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। किसी भी चीज को एग्जिट करने के लिए एस्केप की अवेलेबल है। Moving between slide while presenting, तो फर्स्ट स्लाइड पर मान लो आप पूरा अपना स्लाइड शो दिखा रहे हैं, तो यदि होम की दबा देंगे, होम की होता है कीबोर्ड में, कीबोर्ड में अपना होम की होता है, इंसर्ट होता है, पेज अप पेज डाउन सब कुछ होता है। तो यदि लास्ट वाली स्लाइड पे जाना है तो एंड, फर्स्ट वाली स्लाइड पे जाना है तो होम की, go to a specific slide, particular slide पे जाना है तो स्लाइड नंबर डालो, जैसे दसवां, और एंटर कर दो। स्लाइड नंबर पे जाना तो सीधा, जैसे मान लो दसवें नंबर की स्लाइड पे जाना है, टेन प्लस एंटर मार दो, अपने आप आ जाएगा। समझ रहे हैं? ये सब पावर पॉइंट की शॉर्टकट कीज हैं, पावर पॉइंट की shortcut keys. View all slide dialog showing list of titles, View all the slide dialog showing list of, देखो क्या होता है कई बार हमारे पावर पॉइंट के साथ साथ कुछ अलग से डायलॉग्स अलग से लिखे होते हैं, तो उसके लिए अलग से एक बॉक्स आ जाता है कि आपने क्या क्या एक्स्ट्रा लिखा है, तो वो जो है कंट्रोल प्लस एस की मदद से आ जाता है। और show context menu to choose action for, चलो इसका इतना काम नहीं है एग्जाम के लिए। लेजर पॉइंटर, हाइट पॉइंटर, चलिए ये तो ये नहीं आएगा, नीचे का छोड़ देते हैं, नीचे का क्या है लिखने के लिए इसलिए नहीं आएगा। चलो अब देखिए मैं आपको ना बिल्कुल ब्रीफ में ये जो थ्योरी वाला पूरा चैप्टर है बिल्कुल ब्रीफ में करवाने वाला हूं, है ना। और हम लोग यदि बूलियन अलजेब्रा तक पहुंच गए, मैं चाह रहा हूं कि आपको जल्दी से क्विकली, वैसे तो ये ये जो ये जो मेरा पूरा कंटेंट तैयार है, मेरा हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ कंटेंट है जिसमें सब कुछ कवर्ड है, लेकिन ये ना हम लोग क्विकली रिव्यू करते हुए आगे बढ़ेंगे। लगभग दो सौ बाईस प्लस पेजेस है इसमें, ये मैं आपको मेरे टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा आपको पीपीटी पीडीएफ के रूप में। तो आप R U D R A Rudra sir Adda two four seven, Adda247 यहां पर जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम है ये, ठीक है, Telegram ID. Good morning everyone, एक बार शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। सारी बातें बिल्कुल ब्रीफ में बताऊंगा। कंप्यूटर पेरिफेरल डिवाइसेस क्या होती हैं, वो डिवाइसेस जो कंप्यूटर में एक्सटर्नली बाहर से कनेक्ट होती हैं, चाहे वो इनपुट डिवाइस हो चाहे आउटपुट डिवाइस हो, और उससे क्या होता है, इन हार्डवेयर की मदद से हम कंप्यूटर के और भी ज़्यादा फंक्शनैलिटी को यूज़ कर सकते हैं, जैसे प्रिंटर, प्लॉटर, मॉनिटर, प्रोजेक्टर, ये सभी जो है हमको मदद करती हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पर आपको वो सारी डिवाइसेस बताई गई हैं जो आउटपुट डिवाइसेस कौन कौन सी हो सकती है। प्रिंटर है, मॉनिटर है, स्पीकर, हेडफोन, जीपीएस जो डिवाइसेस है, video card, projector, plotter, sound card, braille reader, ये सब आउटपुट डिवाइस है। देख लो एक बार आउटपुट डिवाइसेस की लिस्ट देख लो एक बार। Speaker, monitor, printer, GPS, even video card क्योंकि वो हमको डिस्प्ले में मदद करेगा, projector, plotter, printer, speaker, headphone, ये सब आउटपुट डिवाइस है ना। Good morning everyone. Input device कौन सी है? Mouse, mic, QR code scanner क्या होगा, क्योंकि उससे डेटा इंफॉर्मेशन अंदर की तरफ जा रही है। बार कोड रीडर, एमआईसीआर दिया है, एमआईसीआर नहीं दिया, एमआईसीआर, ओसीआर ये भी क्या इनपुट डिवाइस है। ओएमआर ऑप्टिकल मार्क रीडर भी इनपुट डिवाइस है। OCR optical character reader, magnetic ink character reader, keyboard, joystick, track ball, scanner जो है, प्रिंटर या प्लॉटर आउटपुट है लेकिन स्कैनर स्कैन करके इनपुट अंदर लेता है, लाइट पेन, ये सब इनपुट डिवाइस।
कुछ ऐसी भी डिवाइसेज हैं, कुछ ऐसी भी डिवाइसेज हैं जो इनपुट का भी काम करती है और आउटपुट का भी काम करती है। तो इनपुट आउटपुट क्यों? क्योंकि सीडी डीवीडी को हम लोग बर्न भी कर सकते हैं, डेटा को स्टोर भी कर सकते हैं, वहां से डेटा रिसीव भी कर सकते हैं। तो ये दोनों तरह से काम करती है। पेन ड्राइव डेटा को देती भी है, डेटा ले सकती है। मॉडेम इनपुट भी दे रहा है, आउटपुट भी दे रहा है। टच स्क्रीन सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है कि टच स्क्रीन में आप लोग का जो हार्डवेयर है वो टच करने पर इनपुट ले भी लेता है और आपको दिखा भी रहा है कि भाई कंटेंट क्या चल रहा है। तो ये ये एक प्रेजेंटेशन की तरह, मॉनिटर की तरह भी काम कर रहा है और इनपुट भी ले रहा है, जैसे माउस और कीबोर्ड लेते हैं। डिजिटल कैमरा भी इनपुट आउटपुट दोनों की तरह से काम कर रहा है। तो ये है पूरा का पूरा इनपुट आउटपुट का पूरा combination. Magnetic ink character reader, MICR, है ना, ये सब क्या है, ये भी सब इनपुट डिवाइसेज हैं। यहां पर पूरी लिस्ट बताइए, एक बार आप अच्छे से देख लो, कोई गलती मत करना। कीबोर्ड के खोजकर्ता क्रिस्टोफर लॉथम सॉल्स थे, डगलस एलेंगबर्ट माउस के खोजकर्ता, स्कैनर इनपुट डिवाइस है, track ball, joystick, light pen, touch screen, optical card reader OCR जो कार्ड रीडर है, magnetic ink character reader, optical bar code reader जो ऑप्टिकल बार कोड रीडर होता है, इनपुट डिवाइस है, वॉइस रिकॉग्निशन डिवाइसेस या OCR, OMR, optical mark reader, ये सारे के सारे input devices. These all are input devices. यहां पर कोई गलती मत कर देना। और यहां पर जो है ना, आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया कि भाई ठीक है, इनपुट डिवाइसेस में कीबोर्ड होता है, सबको पता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि कीबोर्ड में टॉगल कीज का क्या काम है, कीबोर्ड में नम लॉक का क्या काम है, स्क्रॉल लॉक का क्या काम है। तो यहां पर आपको सारी बातें बताई गई है, ध्यान से देखिएगा। टॉगल कीज क्या होती हैं? टॉगल कीज वो होती हैं कि यदि आपने मान लीजिए नम लॉक, नम लॉक को एक बार दबा दिया तो ये ऑन हो गया, ऑन या ऑफ की तरह से काम करते। Toggle keys are those which function as an on और ऑफ। एक बार दबाएंगे तो ऑन हो गया, फिर से दबाया तो ऑफ हो गया, फिर से दबाया तो ऑन हो गया, फिर से दबाया तो ऑफ हो गया, ऑन ऑफ ऑन ऑफ दबाने पर चलता है। ये टॉगल कीज कहलाती है। तो टॉगल कीज में आपने देखा होगा नम लॉक को एक बार दबाते हो तो हमारी ये जो नम वाली जो कीज हैं, कौन सी नंबर वाली कीज, ये रहा नम लॉक, ये यहां पर नम लॉक है, इसको एक बार दबाऊंगा तो ये लॉक हो जाएगा, दूसरी बार दबाऊंगा तो ये नंबर की अनलॉक हो जाएगी। ऐसे इसी प्रकार से कैप्स लॉक में एक बार दबाऊंगा तो यहां पर एक, एक बटन अपने आप आ जाएगा, सारे कैपिटल में लिखे जाएंगे। दूसरी बार फिर से दबाऊंगा तो वो शॉर्ट में हो जाएगा, मतलब स्मॉल लेटर्स। तो ये टॉगल कीज वो होती हैं जो ऑन ऑफ ऑन ऑफ का काम करती है। और ये तीन कीज है mainly, caps lock, num lock और स्क्रॉल लॉक। आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सी एक टॉगल की नहीं है, तो जो चौथी वाली होगी वो आंसर आ जाएगा। तो ये तीन कीज याद रखिए, कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक। और ये कैपिटलाइज करती है पूरी की पूरी लेटर्स को, कौन, कैप्स लॉक। नंबर के इनपुट आउटपुट को बंद कर देती है, फिर चालू कर देती है। और एरो की मदद से आप जो स्क्रॉल करते हैं ना वो बंद हो जाएगा, स्क्रॉल बंद हो जाएगा, ये जो माउस वाला है, यदि स्क्रॉल लॉक बंद हो गया तो ऑफ और ऑन। तो ये तीनों टॉगल कीज है, याद रहेगा। देख लीजिए टॉगल कीज कौन कौन सी हैं। Toggle keys are caps lock, इधर नम लॉक नहीं दिया हुआ है, और यहां पर स्क्रॉल, ये स्क्रॉल और नम एक साथ दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आ रहा है कि कीबोर्ड में मॉडिफायर कीज कौन कौन सी होती है, which all keys are modifier keys. Normally keyboard में, नॉर्मली कीबोर्ड में एक सौ आठ, 108 तक कीज हो सकती है, 108 है ना, 108, 108 मॉडिफायर कीज है ना। It is a special key that temporarily modify. क्या होता है, यदि आप शिफ्ट दबा के लेटर दबाते हैं तो वो कैपिटल में हो जाता है, नहीं हटा, हटा देते हैं तो उनको दबा के रखना पड़ता है, है ना। फंक्शन कीज हैं, कंट्रोल है, control C T R L, control C T, एक बार फिर C T R L, control plus, जैसे आप और देखते हैं अल्ट प्लस एफ फोर तो पूरा का पूरा प्रोग्राम बंद हो जाता है। Control plus alt plus delete, I am sorry, control plus alt plus delete दबा देते हैं तो हमारे को कौन खुल जाता है, फाइल मैनेजर खुल जाता है, सॉरी जो टास्क मैनेजर है वो खुल जाता है। देखा होगा ना आपने, जब भी कोई फंक्शन प्रॉपरली काम नहीं कर रहा, control plus alt plus delete, control plus alt plus delete होता है। So function, other function such as brightness and volume control, ये फंक्शन के द्वारा ब्राइटनेस वॉल्यूम कंट्रोल हो सकता है। मतलब अल्ट की मदद से हम लोग दूसरी कई चीज है, जैसे कंट्रोल प्लस पी है तो प्रिंट के लिए, कंट्रोल प्लस एस है सेव के लिए। तो ये सभी मॉडिफायर है कि भाई कंट्रोल के साथ दूसरी चीज दबाएंगे तो वो अलग डिफरेंट एक्शन का काम करेगी। तो ये मॉडिफायर कीज है, याद रखना, अल्ट, कंट्रोल, फंक्शन और शिफ्ट याद रहेगा। टॉगल कीज का एग्जाम्पल, टॉगल कीज का example caps lock, num lock, scroll lock. तो यहां पर कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक। इसके अलावा शिफ्ट, कंट्रोल, अल्ट और ये फंक्शन कीज, ये सभी मॉडिफायर कीज हैं, मॉडिफायर कीज। उसके बाद में बात आ रही है फंक्शन कीज, एफ वन से एफ ट्वेल्व तक फंक्शन कीज होती हैं। A keys on computer keyboard distinct from main alpha numerical keys, F one से एफ ट्वेल्व तक होता है, and are known as function keys and each key perform a different function. हर की, जैसे अल्ट प्लस एफ फोर, तो अलग अलग फंक्शन का परफॉर्मेंस होता है, ब्राइटनेस वगैरह के लिए भी यूज होती है। और फाइनली एस्केप की जो है, जो भी काम चल रहा है उससे बाहर आने के लिए एस्केप की का प्रयोग किया जाता है। चलो, इसके अलावा इनपुट डिवाइसेस मैंने आपको पूरी लिस्ट बता दी थी। Mouse, joystick, track ball, scanner. Scanner input के डिवाइस के तौर पे काम करता है क्योंकि ये इनपुट देता है। तो ये जो है आप लोग देख सकते हैं, these all are the common input device, these all are the common input devices, keyboard, mouse, joystick, track ball, scanner, touch screen, webcam, microphone etcetera. ठीक है, देख लीजिए। और barcode reader, magnetic ink character reader, optical optical character recognition, full form याद रख लीजिए। कैरेक्टर का मतलब ये कि मैं जैसे यहां पर लिख रहा हूं, है ना, कोई भी नाम लिख रहा हूं, सीता एंड गीता, मूवी थी ना सीता एंड गीता, तो ये अपने आप से जब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन करेगा तो ये इस तरह के टेक्स्ट फॉर्मेट में इसको कन्वर्ट कर देगा। ये ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन होता है। ऑप्टिकल मार्क रीडर, वो हमारे एग्जाम की कॉपी जो चेक होती है, तो ये ये पूरा का पूरा एग्जाम्पल दिया आपको स्विच ऑफ करने के लिए। कोई बात नहीं, लेट हो गया तो गुड मॉर्निंग एवरीवन। सब लोग एक बार शेयर कर देंगे जिसने शेयर नहीं किया है। कहीं और ग्रुप में, आपके ग्रुप में जो आपके ईपीएफओ के एस्पिरेंट्स हैं वहां पर शेयर और लाइक कर दीजिए, है ना, शेयर और लाइक कर दीजिए। तो MICR magnetic ink character reader, optical character reader, bar code reader और ओएमआर शीट, इमेज स्कैनर, तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस के तौर पे काम करते हैं। बारकोड रीडर आपने देखा ही होगा शॉप्स में। चलिए ये क्लियर हो गया। तो आगे digitizer, user draw manipulate graphics, जो ग्राफिक्स को बनाने के लिए होता है वो डिजिटाइजर होता है, ये भी एक इनपुट डिवाइस है। कैड और कैम की फुल फॉर्म क्या होती है? कंप्यूटर एडेड डिजाइन और कंप्यूटर एडेड मैनेजमेंट। कैड और कैम, कंप्यूटर एडेड डिजाइन और कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग, सॉरी मैंने गलत बोल दिया। कैड का फुल फॉर्म हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है और कैम का भी पूछा जाता है। कंप्यूटर कंप्यूटर एडेड डिजाइन और computer aided manufacturing, computer aided manufacturing, manufacturing है ना ये।
टच स्क्रीन इनपुट की तरह से भी काम कर रहा है तो आउटपुट की तरह से भी। माइक्रोफोन तो इनपुट की तरह से काम करता है और वेबकैम जो है वो इनपुट की तरह से, क्योंकि डेटा अंदर जाएगा। लाइट पेन भी इनपुट डिवाइस की तरह से काम कर सकता है। तो पूरी लिस्ट तैयार होगी, पूरी लिस्ट तैयार हो गई ना? यस। अगला पॉइंट है आउटपुट डिवाइसेस क्या होता है। एक तो मॉनिटर जो भी डिस्प्ले दिखा रहा है, जैसे कैथोड रे ट्यूब सबसे पहले वाला जो डब्बे वाले थे, फिर फ्लैट पैनल डिस्प्ले पतले वाले आए फ्लैट पैनल। उसके बाद में देखो ये यहाँ पर ये सबसे पहले डब्बे वाला तो दिखाई नहीं, ये रहा, ये सीआरटी है, सीआरटी कैथोड रे ट्यूब। उसके बाद में एलसीडी, उसके बाद में टीएफटी आया, थिन फिल्म ट्यूब। सीआरटी के बाद में थिन फिल्म ट्यूब आया, सीआरटी के बाद में थिन फिल्म ट्यूब आया, उसके बाद लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले आया, फिर ये एलईडी आया, फिर फिर ये प्लाज्मा टीवी और आया, फिर ओएलईडी आया, ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड। तो इस प्रकार से ये टाइप्स ऑफ डिस्प्ले हैं, है ना। और ये समय के साथ में इनमें टेक्नोलॉजी इंप्रूव की गई है, क्योंकि टेक्नोलॉजी हर बार नई चेंज होती है। तो सीआरटी बहुत बड़ी साइज के होते थे और स्क्रीन फ्लिकर करती थी। एलसीडी स्लिम साइज का होता है, शार्प इमेज होती है, फ्लोरेसेंट ट्यूब यूज होता है, लेकिन लेकिन क्या होता है, एक एंगल पर इसको क्या है देखा नहीं जा सकता। एलईडीज और भी स्लिम होते हैं और एनर्जी एफिशिएंट होते हैं, और किसी भी एंगल से इस डिस्प्ले को देखने पर आपको एलईडी में, लेकिन एलईडी आंखों के लिए बहुत खतरनाक, एलईडीज जो हैं वो आंखों के लिए बहुत खतरनाक। कंप्यूटर एडेड डिजाइन और कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग, यस। अगला पॉइंट आ रहा है कि जो ये लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले है एलसीडी, ये compact fluorescent tube, LCD compact fluorescent tube to illuminate brighten the image, वो चमक तैयार करते हैं, बनाते हैं। एलईडी तो आपको पता ही है कि लाइट एमिटिंग डायोड्स होते हैं, वो और ज्यादा क्वालिटी के। ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड में क्या होता है, हम लोग कार्बन, वुड, प्लास्टिक, नेचुरल संसाधनों का प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे ओएलईडीज को मोड़ा भी जा सकता है, इस प्रकार से भी चीजें आ गई आजकल, जो आजकल आप लोग ना मोबाइल देख रहे हो इस प्रकार। अब बात आ रही है प्रिंटर, इस पर क्वेश्चन जरूर आता है। ये एक ऐसा सेगमेंट है जिस पर क्वेश्चन मैंने हमेशा देखा है कि प्रिंटर के टाइप, प्रकार ऐसा पूछा जा रहा है। तो एक तो होता है बेटा इंपैक्ट प्रिंटर और एक होता है non impact printer. One is impact printer and one is non impact printer. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है। तो इंपैक्ट प्रिंटर वो है जैसे आपने कभी भी टाइपराइटर देखा है क्या? टाइपराइटर सबने देखा होगा टाइपराइटर। इसमें क्या होता है, जब हम ए दबाते हैं तो एक रिब, एक जो है ना लोहे की छड़ जैसी ऐसे उठ के आती है और इम्प्रिंट करती है, उसके ऊपर इंक लगी होती है, वो दबा के वापस से आ जाती है। ए दबाए तो ए छप जाएगा, बी दबाए तो अपने आप उठ के आएगी, बी दबाया और वापस से छप गया, ऐसे।
तो इंपैक्ट का मतलब यही होता है कि स्ट्राइक किया जा रहा है। जैसे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है वो डॉटेड फॉर्म में, जैसे आप लोग कभी भी आ, रेलवे स्टेशन में गए होंगे तो वहां पर डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का ही प्रयोग है। डेजी व्हील, ये एक ड्रम जैसा प्रिंटर होता है, डेजी व्हील जो व्हील पर काम कर रहा है, एक ड्रम प्रिंटर भी होता था, है ना। तो ये सब character printer. Line by line क्या है, कौन प्रिंट करता है, जैसे drum printer, chain printer, band printer. तो डॉट मैट्रिक्स कैरेक्टर प्रिंटर है और ये लाइन प्रिंटर है। तो बेसिकली ये दोनों क्या है, एक प्रकार के इंपैक्ट प्रिंटर जो स्ट्राइक करेगा। टाइपराइटर का प्रयोग किया है ना, वेरी गुड। लेकिन लेकिन ना ये जो प्रिंटर वाला सेगमेंट है हमेशा एग्जाम में पूछा है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं, जो जिसमें इंपैक्ट है, स्ट्राइक नहीं होता है। जैसे यहां पर इंक जेट प्रिंटर सबसे ज्यादा कॉमन प्रिंटर यही है, इंक जेट प्रिंटर सबसे कॉमन प्रिंटर। लेजर प्रिंटर और ज्यादा क्वालिटी के होते हैं लेजर प्रिंटर। और थर्मल का मतलब टेम्परेचर पर आधारित, टेम्परेचर की मदद से अलग अलग रंग जो है वो स्ट्राइक करके और फिर हम लोग जो है अलग अलग इमेजेस या जो भी लिखना है वो लिखते हैं। तो यहां पर इंक जेट प्रिंटर और लेजर प्रिंटर और थर्मल प्रिंटर, ये नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। आपको मैच the following के फॉर्मेट में पूछा जाता है कि इंपैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, ठीक है। चलो, तो सबसे कॉमन वाला जो है ink jet printer. Ink jet printer आप लोग लगभग हर एक ऑफिस में देख लोगे, ये इंक जेट प्रिंटर का एग्जांपल। ये लाइन प्रिंटर तो आप लोग इस प्रकार का प्रिंटर आपने देखा होगा जो आपके रेलवे स्टेशन पर जो आपका चार्ट छपता है ना, जब आपने कभी रेलवे स्टेशन पर चार्ट छप के देखा तो ये ऐसा होता है लाइन प्रिंटर। लेजर प्रिंटर और हाई क्वालिटी का है, ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है जो रेलवेज में लगा होता है। Laser printer, ink jet printer, thermal printer, ये टेम्परेचर पर आधारित, और प्लॉटर ये बहुत बड़ी तस्वीरों को देने की क्षमता रखता है। डेजी व्हील जो प्रिंटर है वो क्या है, एक प्रकार का एक प्रकार का कैरेक्टर प्रिंटर है, डेजी व्हील, ठीक है। चलो, तो यहां पर पूरे टाइप दिए गए हैं। सबसे पहले आ रहा है इंपैक्ट प्रिंटर। इंपैक्ट प्रिंटर में अपनी एक रिबन होती है जिसके ऊपर कलर लगा होता है, ब्लैक या जो भी, ठीक है। और ये स्ट्राइक के मदद से, मतलब टक्कर के साथ में प्रयोग होता है। तो dot matrix printer, line printer, daisy wheel printer, drum printer, chain printer और बैंड प्रिंटर, ये लिस्ट याद रख लो, इस पर एग्जाम में जरूर प्रश्न पूछा जाता है। It is a fix question, exam का ये फिक्स क्वेश्चन है। उसके बाद में बात आ रही है dot matrix printer. It prints characters as combination of dots. ये डॉट्स के रूप में कॉम्बिनेशन, ऐसा जैसे मैंने आपको बताया है ना। और इसकी जो कैपेसिटी मेजर की जाती है डॉट पर इंचेस, एक इंच में एक इंच पे कितनी ज्यादा डॉट लगा सकता है, ये इसकी क्षमता को मापने के लिए तरीका है। और फिर लाइन प्रिंटर जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था आपको, ये हा, ये रहा लाइन प्रिंटर ऐसा, ठीक है। चलो वो इंपैक्ट प्रिंटर है सारे। अब नॉन इंपैक्ट में लेजर, क्योंकि लेजर लाइट से अपना है ना, और ये भी, ये भी डॉट पर इंचेस पर काम करता है, डीपीआई पर। वैसे लेजर प्रिंटर बहुत फास्ट होते हैं और इनकी स्पीड को मेजर करने के लिए पेज पर मिनट, पेज पर मिनट, इसकी क्षमता को मापने के लिए पर मिनट कितने पेजेस निकाल सकता है, क्योंकि एक मिनट में कई सारे पेज निकाल देता है laser printer. Ink jet printer, ये तो कॉमन है ही। इंक जेट प्रिंटर की जो क्षमता मापी जाती है लाइन पर मिनट, एक मिनट में कितनी लाइन लिख सकता है, वो इंकजेट प्रिंटर की क्षमता इसमें मेजर की जाती है। Non impact printer prints character and paper without using ribbon, किसी रिबन का प्रयोग नहीं होता है। और अदर टाइप जो है वो है सॉलिड इंक प्रिंटर और LED printer, solid ink printer और LED printer, LED light emitting diode की मदद से, और सॉलिड इंक प्रिंटर भी होते हैं। प्लॉटर जो होते हैं, जो बहुत बड़े लार्ज साइज के जो डायग्राम्स होते हैं ना, जैसे पोस्टर्स वगैरह जब छपते हैं तो प्लॉटर की जरूरत पड़ती है। तो plotter is an output device used to produce hard copies of large बड़े graph design paper such as construction है ना, architectural plans, business chart, drum plotter, flat bed plotter are the type of plotters. तो ये प्लॉटर्स हैं, ठीक है। गुड मॉर्निंग भाई, सबको स्वागत है। क्लियर, आगे चलें। अब बात आ रही है ड्रम प्लॉटर और flat bed plotter. Flat bed जो है वो रखे हुए फ्लैट बेड जो है और ड्रम में ये फ्लैट बेड प्लॉट, प्लॉटर आजकल ज्यादा यूज होते हैं। इसके बाद में जो आउटपुट डिवाइस है वो स्पीकर, हमारे जो डिजिटल प्रोजेक्टर है वो भी क्या है, आउटपुट डिवाइस के तौर पे काम करते हैं। अब आपके लिए स्क्रीन पे प्रश्न आ गया है, पाँच क्वेश्चन है, सभी लोग बताइए आंसर क्या होगा। और क्वेश्चन का आंसर कैसे बताएँगे? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर ये है, सेकंड का आंसर ये है, बताइए बताइए क्या आंसर होगा। ऐसे बताना, फर्स्ट का आंसर ये है, सेकंड का आंसर ये है, ऐसे लिख के बताना सही सही। सब लोग पार्टिसिपेट करो। यस, गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। Good morning.
लाइक और सबको दिख रहा है properly? Which of the following is a computer hardware, बताइए। फर्स्ट का आंसर बताओ, सेकंड का आंसर बताओ, ऐसे आंसर लिख के बताओ। वन, सेकंड का आंसर, थर्ड का, फोर्थ का, फिफ्थ का। चलिए, तो सिंपल क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन आपको देखते हैं कितने परसेंटेज सही आंसर आएगा। प्रिंटर एक हार्डवेयर है, बाकी उबंटू, फेडोरा, लाइनक्स के वर्जन है, Red Hat, Mac OS operating system का ऑपरेटिंग सिस्टम है, एमएस विंडोज एक सॉफ्टवेयर है, यूनिक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो बहुत कॉस्टली होता है। तो आंसर आ जाएगा फोर। यस। इसके बाद में अरे पहले का ही बताओगे, सेकंड का भी बताओ। अरे बहुत सिंपल तो इंग्लिश यार, इतनी भी इंग्लिश नहीं करोगे तो क्या, इंग्लिश का सब पेपर भी तो है आपका। Which of the following, हाँ बेटा आज ना, आज मुझे थ्योरी पढ़ानी थी और वो, वो क्वेश्चंस भी तैयार है जो मैं डेली लेके आता हूँ, लेकिन है ना मुझे एक बार आपको ब्रीफ में क्विकली सारे टॉपिक करवाने हैं कि एग्जाम में एक भी चीजें मिस ना हो। यदि आपने मेरी सारी क्लास देखी है तो बिल्कुल गारंटीड हो जाए कि हाँ जितने भी क्वेश्चन आए कंप्यूटर के वो सारे आपके सही हो। Which of the following refers to the time the alphanumeric key is to be held before the keyboard repeat itself? Which of the following refers to the time the alphanumeric key is to be before? देखिए इसका आंसर होगा रिपीट रेट वन होगा। शायद आपने क्वेश्चन सुना नहीं होगा कभी। Repeat rate will be the correct answer. क्या होता है आपको पता है? एक बार ना आप कोई सा भी की दबाइए, जैसे मान लीजिए आपने सी दबाया, सी प्रेस किया, तो एक बार सी को दबा के रखा हुआ है आपने, सी को दबा के रखा हुआ, सी को दबाया तो एक बार तो सी प्रेस हो जाएगा, फिर लगभग कुछ एक आध सेकंड के बाद में, उसके बाद में होता है कि दबा के रखा हुआ तो C C C C C press होने लग जाता है। तो ये जो है, ये जो, ये जो गैप है ये रिपीट रेट कहलाता है कि कितनी देर के बाद वो रिपीट होगा, है ना, वापस से। तो इसको क्या कहा जाता है बेटा? रिपीट रेट कहा जाता है। Refers to the time the alphanumeric keys, चाहे वो ए बी सी डी हो, चाहे वो वन टू थ्री फोर नाइन हो, will repeat itself. तो जितने समय के बाद होगी वो रिपीट रेट कहलाएगा। ठीक है, तीसरा पॉइंट आ रहा है, तीसरा क्वेश्चन आ रहा है, which of the following is power protection. बहुत बढ़िया आप लोगों ने आंसर दे दिए सबने, good. Power protection device that include a battery providing, हाँ जिसमें बैटरी हो तो वो क्या होता है?
अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई क्या है ये? Uninterrupted power supply, US UPS है ना, वेरी गुड। चलो अगला है, what is the name of temporary data storage area between peripheral device and CPU? तो वो क्या हो जाएगी बताओ? टेम्परेरी बोल रहा है, टेम्परेरी बोल रहा है। चौथे का दो आंसर दिया है ना, फोर्थ का टू दिया आपने, भाई वो तो बफर कहलाता है, मेन स्टोरेज थोड़ी होता है, बफर होगा जो टेम्परेरीली बफर आ जाएगा, ठीक है। और which of the following printer can not print graphics, इनमें से कौन से ग्राफ्स को, देखो लेजर प्रिंटर तो बहुत एडवांस्ड है, और इंकजेट प्रिंटर ये भी ग्राफ्स को, चार्ट को बना सकते हैं, प्लॉटर तो बना ही सकता है, लेकिन डेजी व्हील प्रिंटर तो क्या है, बहुत अच्छे ग्राफ्स कैसे बनाए हो, क्यों? क्योंकि तो ये तो स्ट्राइक पर आधारित है, तो इसका आंसर थर्ड आ जाएगा, फिफ्थ का थर्ड, वेरी गुड। आंसर देख लेते हैं। कंप्यूटर is a hardware, यहां पर क्या है, प्रिंटर एक हार्डवेयर है। दूसरा क्वेश्चन में आपने आंसर क्या दिया था, रिपीट रेट आ गया, फास्ट और स्लो, जब एक बार की को दबा के रखता है, रिपीट रेट। थर्ड स्टेटमेंट है, यूपीएस का सबको पता है, एक बैटरी वगैरह होती है। Buffer is a temporary memory that data storage area between the peripheral devices, buffer होगा। फोर्थ का, फोर्थ का आंसर क्या दिया था आपने, फोर्थ का देख लो, फोर्थ का आंसर दो आ जाएगा, बफर। और फिफ्थ जो है daisy wheel printer, daisy wheel printer can not print graphics in general and they are noisy and slow, ये आवाज भी करते हैं, स्लो भी है, लेकिन बाकी सब लोग तो ग्राफ्स को जो है, ग्राफ्स को बना सकते हैं, मतलब कोई दिक्कत नहीं इसमें। नहीं समझ में आ रहा तो कोई बात नहीं, आप चले जाइए बेटा, आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैंने तो बुलाया नहीं था आपको, यदि आए हैं आप दो मिनट समझ लीजिए, नहीं आ रहा तो अपनी किताब खोलिए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है शिवम, है ना। हाँ आप जरूरत नहीं, आप नहीं समझ पा रहे तो कुछ भी नहीं समझ पा रहे तो बहुत बढ़िया बेटा। चाहत, आइंदा ना ये हरकतें बंद कर देना, वरना तुमको तो सारी बातें पता ही है। निकल जाओ तुम लोग, फालतू के लोग, सारे के सारे फालतू के लोग तुरंत निकल जाइए यहाँ से, गेट लॉस्ट। शिवम को तो मैं अभी अगली बार स्टेटमेंट कह दो आप तो मैं आपको परमानेंट ब्लॉक मारता हूँ बेटा। नहीं समझ में आ रहा तो आप चले जाओ ना, क्यों बता रहे हो क्या हुआ है, है ना। चलो कुछ कुछ है ना, आप लोगों ने मुझे एक और चीज बोली थी, आप लोगों ने एक और चीज बोली थी, सेमीकंडक्टर मेमोरी। हाँ बेटा आप डिलीट भी मार दिया ना, तो लो आपको भी मैं परमानेंट डिलीट मार देता हूँ। क्यों? क्योंकि तुम्हारा कोई काम है नहीं यहाँ पर, तुम फालतू की बकवास ही करती हो केवल। जैसे सेशन छूटता है उसके बाद भी बकवास ही करना तुमको। लो लो बेटा, नहीं समझ आ रहा तो परमानेंट कहीं और जाओ।
लो बेटा खुश रहो, मौज लो, अब आइंदा आना मत मेरी क्लास। चले आगे बढ़े। देखिए ये, ये भी ना एक चीज आपको पता होनी चाहिए, फ्लैश मेमोरी कौन सी होती है, which one is the flash memory, flash memory कौन सी है ये भी समझ में आ जाएगा आपको। तो रैम, रोम, रैम और रोम, सेमीकंडक्टर मेमोरी, रैम और ROM, CD ROM, DVD ROM, Blu ray disc, DVD, ये सारी की सारी जो है मेमोरीज कहलाती है। समझ में आ गई बात। और फ्लैश मेमोरी जो है जो जल्दी से डिलीट की जा सके, तो pen drive, memory card, EP ROM, technology devices, ये सब क्या है, ये सब फ्लैश मेमोरी है। और hard disk drive, H D D, floppy disk drive, तो ये मैग्नेटिक मेमोरी कहलाती हैं। क्यों? क्योंकि इनमें जो डेटा स्टोर होता है वो मैग्नेटिकली होता है, है ना। हार्ड डिस्क ड्राइव में क्या है, वो जो मैग्नेटिक डिस्क है वहां पर डेटा स्टोर होता है। पेन ड्राइव है ना, हाँ, और ब्लू रे डिस्क, ये सब क्या है, ऑप्टिकल रीडर्स पे, CD ROM, DVD rewriter, DVD. तो ये आपको मैच करने के लिए आ सकता है, तो आपको ये पता होना चाहिए कौन सा ऑप्टिकल है मीडिया, कौन सा सेमीकंडक्टर है, जैसे रैम, रोम, कैश और जो सीपीयू है, ये सब क्या है, ये सब सेमीकंडक्टर मेमोरीज हैं। These all are semiconductor memories. समझ में आ गई बात? आगे चले, अगला चले, है ना। हम्म। तो ये कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए मेमोरीज वगैरह में, वर्चुअल मेमोरी। और इसके बाद में आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करवा देता हूं कि ये एक प्रश्न है ना, मैं, मैं बहुत डायरेक्ट बता रहा हूं आप लोगों को इसलिए क्योंकि एग्जाम में ये चीज सीधे सीधे प्रश्न आते हैं। कंप्यूटर जो है उसके वो सारे के सारे फीचर्स क्या है मैंने कभी नहीं पढ़ा है, है ना, मैंने ये फीचर्स नहीं पढ़ा है, है ना। Is it clear? तो यहां पर देखिए स्पीड, एक्यूरेसी, डिलीजेंस, वर्सेटिलिटी और स्टोरेज। स्पीड होता है कंप्यूटर का एक विशेष प्रोसेस, एक्यूरेसी भी, एक्यूरेसी भी इसका एक प्रोसेस है, डिलीजेंस भी है, वर्सेटाइल, वर्सेटाइल का मतलब कंप्यूटर हर चीज में वर्सेटाइल होता है, है ना। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपको क्योंकि ये पॉइंट सीधे सीधे पूछे जाते हैं, तभी तो करवा रहा हूं एक बार को। स्पीड कंप्यूटर का फीचर है, एक्यूरेसी तो कंप्यूटर का फीचर है, कंप्यूटर कभी थकता नहीं है, डिलीजेंस होता है, डिलीजेंस का मतलब कभी ना थकने वाला, वर्सेटाइल का मतलब बहुत सारे काम कर सकता है और बहुत सारी चीजों को स्टोर करके फास्ट स्पीड में डेटा को बताता है। दुनिया भर में ये, ये जो कंप्यूटर है इनके बारे में बहुत ज्यादा पूछा गया है एग्जाम में। अबेकस चाइना में और रशिया में बना था, बीड्स पर आधारित है, और ये एडिशन सब्सट्रैक्शन, एडिशन और सब्सट्रैक्शन हम लोग बीड्स पर किया करते थे। सो this is what, है ना, very very important class for EPFO। हाँ, तो abacus was first counting device था, चाइना में डेवलप हुआ। थ्योरेटिकली आपको ये सारी बातें पता होनी चाहिए। सिंपल एडिशन और सब्सट्रैक्शन इससे हो सकता है। इसके बाद में ना नेपियर्स बोन, नेपियर्स जो है जॉन नेपियर्स ने मल्टीप्लिकेशन डिवीजन के लिए एक डिवाइस बनाई। तो नेपियर बोन जो है ये ऑल्सो इन्वेंटेड लॉगरिथम, लॉग्स जो होती है ना लॉग टेबल, वो भी नेपियर, जोन्स नेपियर्स ने जो मैथमेटिशियन थे उनके द्वारा रॉड्स मेड ऑफ बोन, मतलब हड्डियों पर जो रॉड्स बनाई गई उससे इन्होंने कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाई थी नेपियर बोन्स ने। कैश मेमोरी जो होती है वो सीपीयू और रैम के बीच में होती है और ये ओवरऑल कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ाने में मदद करती है, ठीक है। Cache memory. Punch card system जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर थे उनमें फर्स्ट पंच कार्ड आए थे और ये इनपुट डिवाइस के तौर पे काम करते थे, इनपुट, इनपुट डिवाइस के तौर पे काम करते। उसके बाद आ रहा है पास्केलाइन कंप्यूटर। पास्केलाइन जो है, पास्केलाइन फर्स्ट कंप्यूटर था और ब्लेस पास्कल के द्वारा डेवलप किया गया था। ये रहा ब्लेस पास्कल के द्वारा पास्केलाइन कंप्यूटर सोलहवीं शताब्दी में डेवलप किया गया था, फ्रेंच मैथमेटिशियन, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट्स है जो आपको पता होना चाहिए। चार्ल्स बेबेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और ये फादर ऑफ द कंप्यूटर कहलाते हैं चार्ल्स बेबेज, है ना। और इन्होंने सबसे पहले डिफरेंस इंजन बनाया उन 1822 में और एनालिटिकल इंजन बनाया। आओ एक बार फिर से लिख देता हूं, एक तो डिफरेंस इंजन बनाया, एनालिटिकल इंजन जो है 1822 में बनाया है और डिफरेंस इंजन इन्होंने 1833 में बनाया। डिफरेंस इंजन वो मैंने आपको गलत सा लिख दिया, यहां पर सही कर दिया। एनालिटिकल इंजन 1822 और डिफरेंस इंजन 1833। The modifier machine is called analytical engine. तो इन्होंने ये फादर ऑफ कंप्यूटर, इन्होंने कंप्यूटर के input, output, memory, central processing unit, ये सब चीजें डिजाइन की थी और इसीलिए इनको कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। जबकि जो एलन ट्यूरिंग है, एलन ट्यूरिंग ये जो है, ये मॉडर्न जो हमारे कंप्यूटर के जो जनक है वो एलन ट्यूरिंग है। पंच कार्ड क्या होता है? जो फर्स्ट, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर हुआ करते थे, जैसे आज की तारीख में हम लोग कीबोर्ड से इनपुट देते हैं, वैसे ऑन ऑफ ऐसे दबने वाली, प्रेस करने वाली डिवाइस होती थी। तो उस समय पर इनपुट 0101 की फॉर्म में जाया करता था। Is it clear? चलो, सो हेलोरिथ मशीन भी आई थी, आपको हिस्टोरिकली पूछा जा सकता है। टेब्यूलर पंच कार्ड्स का प्रयोग किया जाता था हेलोरिथ मशीन में।
डेटा ऑफ सेंसस जनगणना को इससे मेजर किया गया था। फिर मार्क वन कंप्यूटर आए, फर्स्ट इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटिंग डिवाइस थे मार्क वन। जबकि मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक जो कंप्यूटर है वो कौन सा था, फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था ENIAC, electronic numerical integrator and calculator, ENIAC है ना, पता है ना आपको। तो पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल पूछे तो आंसर दे देना मार्क वन पहला इलेक्ट्रोकेमिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है और ये हार्वर्ड हैथवे के द्वारा डेवलप किया गया। He used Hollerith punch card, Babbage statement to develop mark one. तो मार्क वन में magnetic core memory, magnetic drum memory ये सब था। फर्स्ट अनप्रोग्रामेबल जो इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, देखिए एक और चीज याद रखो, फर्स्ट प्रोग्रामेबल यदि पूछे, first programmable electronic digital computer तो वो एबीसी है। और फर्स्ट यदि, फर्स्ट यदि आपसे पूछा जाए कि प्रोग्रामेबल हो गया, फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर जो है अनप्रोग्रामेबल डिजिटल कंप्यूटर तो वो आपका एबीसी कहलाएगा। और किसने बनाया? Atanasoff Berry computer, Atanasoff Berry computer. ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कभी भी पूछे जा सकते हैं। प्रोग्रामेबल जो पहला इलेक्ट्रॉनिक है वो है एनिएक और अनप्रोग्रामेबल है इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर। लीजिए, अब एनिएक दुनिया का पहला प्रोग्रामेबल फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। और याद रखना दोनों नाम प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मॉकली, प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मॉकली के द्वारा बनाए गए। फिर एडवैक आया, एडवैक, एडवैक एनिएक का ही सक्सेसर अग्रज रहा and was the successor of ENIAC. Binary numbers were used to arithmetic operation में बाइनरी नंबर्स का प्रयोग किया जाता था। Electronic delay storage automatic calculator EDSAC भी है। ये सारी फुल फॉर्म देख लीजिए आप लोग, हो सकता है आपको फुल फॉर्म आ जाए। तो electronic numerical integrator and calculator ENIAC, electronic discrete variable automatic computer, electronic discrete variable automatic computer ये इसका सक्सेसर है एनिएक का। Electronic delay storage automated automatic computer EDSAC, और फाइनली यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर मैंने आपको बताया था कि ये दुनिया का पहला बिजनेस कंप्यूटर है जिसको एकर्ट मॉकली के द्वारा बनाया गया, एकर्ट मॉकली के द्वारा। फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ, सबसे पहले इंटेल का 4004 ये माइक्रो प्रोसेसर आया और उसके बाद में तो हमने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं। फिश फिफ्थ जनरेशन के जो प्रोसेसर होते हैं उनको यूएलएसआई कहा जाता है, ultra large scale integration. Fifth generation के प्रोसेसर्स को यूएलएसआई कहा जाता है, राइट।
एक बार पढ़ लीजिए सारी बातें, बहुत एग्जाम में काम की है। Father of computers Charles Babbage, modern computer के जनक Alan Turing, first non programmable electronic digital computer तो वो है एटोनस ऑफ एटोनसॉफ बेरी कंप्यूटर, और first generation first generation purpose electronic digital computer कौन सा है, एनिएक। पहला माइक्रो प्रोसेसर इंटेल 4004 और first commercially available computer UNIVAC, universal automatic computer. ठीक है, याद रहेगा ये सब, याद रहेगा आपको, यस और नो, यस और नो, है ना। तो हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली आज की क्लास में। अब मेरी अगली क्लास जो आएगी वो 8:30 पर आएगी, 8:30 के लमसम या 8:45 के करीब, 8:30 से 8:45 के करीब आएगी, और हम लोग उसमें साइंस पढ़ने वाले हैं, साइंस के बहुत अच्छे अच्छे एमसीक्यूज पढ़ने वाले हैं। तो उसको आप लोग टाइमर सेट कर लीजिए। और यदि डेडिकेटेड रिजल्ट ओरिएंटेड बैच जो है, यदि आप यूपीएससी की तैयारी करेंगे तो आप सीधा adda247 पर जाकर आप इन बैचेज में एनरोल कर सकते हैं। तो जैसे ही आप adda247 पर जाएंगे, ये रहा adda247 पर जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर यूपीएससी पर जाएंगे और ये रहा वो रिजल्ट ओरिएंटेड बैच और परिणाम बैच। परिणाम डेडिकेटेड हिंदी मीडियम का बैच है, परिणाम जो है वो डेडिकेटेड हिंदी मीडियम का बैच है। आप लोग बाय now पर क्लिक करके Y583 coupon code लगा सकते हैं, है ना। कूपन कोड क्या लगा देंगे, Y583। हाँ, पीडीएफ जरूर डाल देंगे यार, ठीक है। Y583, Y583 coupon code का प्रयोग करके आप लोग इस बैच में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है ना। हम्म। चलिए, इसी प्रकार से परिणाम जो बैच है वो पूरी तरह से हिंदी माध्यम का बैच है। ये रहा परिणाम बैच, ठीक है। इसमें आपको कंप्लीट हिंदी माध्यम का बैच है। आप लोग एडमिशन के लिए इंक्वायरी भी कर सकते हैं। और यहाँ पर यूपीएससी में जाकर कॉम्बो भी अवेलेबल है, मतलब आप किसी ऑप्शनल के साथ हिंदी साहित्य, ज्योग्राफी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, है ना, और अक्षय सर आपको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे, पीएसआईआर और हिस्ट्री ऑप्शनल, तो ये आप इसमें भी बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर आपको जो भी आपको बैच लेना है, जैसे स्टेट PCS के बहुत शानदार बैचेस अब तैयार हैं, यूपीपीएससी, महाबोधि, विदिशा, टारगेट बैच। और सबसे खास बात है, यदि बैच लें तो आप लोग जरूर महापैक लेना। यदि बिहार का महापैक ले रहे हैं, हरियाणा का, उत्तर प्रदेश का, मध्य प्रदेश का महापैक लेंगे तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो I think आपको यहाँ तक, यहाँ तक शायद आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, है ना। फर्स्ट प्रोग्रामर जो थी वो एक फीमेल थी और वो आ, बहुत अच्छा नाम है उनका, उनके नाम पे कंप्यूटर भी बना है। तो first programmer was a female, एक महिला थी, बहुत ही अच्छा नाम है उनका, है ना, बहुत ही अच्छा नाम है, मैंने कई बार पढ़ा है उसको।
अडा, अडा, हाँ, और अडा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी है, अडा है ना, एक फीमेल रही है बेटा वो, Ada, A D A, Ada Lovelace, Ada Lovelace, लो बता देता हूं। तो उम्मीद करता हूं यहां तक सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। Ada Lovelace, A D A, Ada Lovelace. और अडा एक प्रोग्रामिंग भाषा भी है, इन्हीं के नाम पर रखा गया। समझ में आ गई बात अच्छे से, है ना, अडा, हाँ। चलिए तो आज के सेशन को यहीं रोकता हूं। Thank you so much, keep learning, keep watching Adda247। इसके बाद में साइंस की क्लास आ जाएगी, तो एक बार शेयर कर दीजिएगा सब लोग सेशन को। Thank you.